The title of this module is Example No. 1 of Perpendicular Axis Theorem ये बटा सबसे पहले हम देखते हैं कि problem की statement क्या है बटा से पहले आपको थोड़ा सा बताता चलूं कि Perpendicular Axis Theorem की छोड़ा सी brief idea देता चलूं ये बटा समें हमने क्या पड़ा कि हमारे पास Perpendicular Axis Theorem कहता है कि हमारे पास अगर कोई भी एक plane body है तो उसके एक axis जो है वो that is perpendicular to the body उसके about a moment of inertia calculate करना हो तो about x axis और about y axis जो कि उस plane के ओपर ही है जो उस body के ओपर है लाई का रहे हैं उसके अंदर तो उन दोनों के sum के equal होगा तो this will be the moment of inertia about the z axis तो देखते हैं स्टेटमेंट क्या कहती है इसकी problem की कहते हैं कि find the moment of inertia of uniform circular plate or disk about any diameter तो देखते हैं कि हमारे पास क्या है कि एक circular plate है या आप इसको पैट आप ये अगरचे circular hand तो circular नहीं है लेकिन अगर further time being अगर आप इसको assume करें कि this is a circular one तो क्या कहते हैं कहते हैं कि find the moment of inertia of a uniform circular plate or disk about any diameter बाट एनी diameter से क्या मुराद है उसने को particular tune नहीं दी या एनी से मुराद यही है कि बाटा अगर ये circular हो proper ये अगर circular है तो ये diameter इधर diameter इधर ले इधर ले बात तो एक यह इससे तो कोई फरक नी पड़ेगा कि यहां इसके बाट ले इसके बाट ले इसके बाट ले तो ये कोई फरक नी पड़ेगा बेटा खास बात आपको ये भी बताता चालूँ कि देखें पहले आपने moment of inertia calculate किया था पहले पिछे आपने माडूस पड़े हुए है जिसमें आपने moment of inertia calculate किया था वो जो कि उस axis के बाट जो कि सेंटर से पास कर रहा था तो that was perpendicular to the axis perpendicular to the plate ये आपके पास बेटा plate है तो ये इसके perpendicular जो लाइन थी उसके बाट आपने moment of inertia calculate किया था वो कैसे किया था वो एक लंबी स्टोरी है वो डिफरेंट है वो क्या थी लेकिन थोड़ सबताते हैं कि आपने concentric rings आपने consider कर ली है और फिर बाद में एक ring का calculate किया और उसके बाद फिर सारों को integrate कर दिया center से लेकर end तक और फिर आपके पास जहाँ वो moment of inertia निकला है तो बेटा आप कहता है कि इसके about नहीं करना calculate बलकि आपको moment of inertia calculate करना है इसके about calculate करना है अब आप सोचने होंगे कि moment of अब आपने जो perpendicular axis theorem है वो तो moment of inertia देता है इसके axis के about लेकिन बेटा बात तो वही है कि अगर इसके about देता है तो दोनों इसके और इसके sum को भी तो दे करता है बताता है इसके दोनों को sum कर दिये जाए तो इसके about निकलाता है तो अगर ये चीज़ गिवन है तो इसका मतलब है तो तू टाइमस of this moment of inertia is equal to this one क्योंकि ये body जो है वो आपकी symmetric है तो बेटा आगे फदर हर detail चलती है आगे तो आप देखेंगे कि हमारे पस आगे situation क्या है बेटा हम proof की बात करते हैं देखें यहाँ पर हमारे पास जो है वो clear cut जो है वो एक circular path ये circular point है ये आपके पास एक disc है ये जिसको आपके पास thin plate आपसको कह सकते हैं कहता जी कि आपके पास ये कुछ different नाम दिये हुए है एक Izz आपके पास क्या है कि वो जो axis जो के perpendicular है उसके about आपका moment of inertia है Izz अब ये ID से क्या मुराद है पिटा D for diameter जस्त नाम दिया गाए एक so ID diameter एक diameter आपके पास इसके about Ix axis यनिके X axis भी एक diameter है इस तरह Y axis भी इसका मतलब ये हुआ कि हमारे पास जो plate है वो कौन से plane में लाइक आ रही है that is your XY plane जैसे कि आप देख सकते हैं Z axis is basically the perpendicular axis जबके X और Y axis जो है देखें इसके साथ भी D लिखाव है इधर भी D लिखाव है तो बिटा ये आपके पास diameter के about है तो diameter के about जो है वो आपके बस X और Y plane इसका मतलब एकस वाइ प्लेन जो है वो plane कौन से वाला है जो आपके थिन प्लेट है उसका है plane जबके Z axis जो है वो उसके perpendicular है कहते हैं जी कि अब बिटाए ये half ma square किस के about था आगे खेर उसकी detail मैंने लिखी है विच इस अबाउट आ लाइन पासिंग थू सेंटर और प्रिपेंडिकुलर तो दा plane बिटाए अगर आपको याद हो पहले हम एक module discuss कर चुके हैं जिसके अंदर हमने right circular cone के हवाले से बात की थी और उसमें हमने कहा था कि moment of inertia of the disc is equal to 1 by 4 ma square शायद आपको याद हो तो मैंने उस वक्त आपको थोग से hint के तोब पर प्ताया था कि दोनों को अगर हम x-axis, perpendicular axis theorem यूज करेंगे about the axis which is perpendicular to the plane है या वो जो आपकी plate है उसके about perpendicular जो axis है उसके about moment of inertia जो है वो that is equal to half ma square है तो अगर ये चीज़ है देखते हैं फिर आगे खेर इसको हम perpendicular axis theorem यूज करके कैसे calculate कर सकते हैं moment of inertia about any diameter तो बटा कहता है जी कि considering the same axis with same terms in three dimensional body that is z axis passing through the center of mass and perpendicular to the xy plane we have using we have used होना चाहिए यहां पर we are या कहेंगे या we have used perpendicular axis theorem तो बटा हम आप यहां पर देखें उसने जो उपर एक story बियान की है कहता जी कि यहां पर आपका जो उसी चीज़ को सारा कुछ वही जूम करें just यह कि वो z axis जो है वो आपका उसी center में से पास कर रहा है इसका मतलब कि axis को जो सारे points है वो सारे के सारे common point है यह बात आपने क्यों कही है यहां पर क्यों लिखी है विटा अगर थोड़ा सा आप recall करें जो आपका perpendicular axis theorem है जरा उसकी statement पे जरा गोर कीजेगा जो इससे पीशा module है विटा जो के perpendicular axis theorem का है उसकी statement में last में एक sentence लिखा हुआ है और इसमें लिखा है कि हमारे पास यह जो axis है वो सारे के सारे आपके किसी एक particular point पे ही वो common point है जिस पे वो meet करते है वहां जो उसका origin है वो सारे के सारे एक ही point है and that is the center जो भी कोई point है अब आपने शुरू में एगर रिजूम किया हुए that is the center point अपने इसको O का नाम दिया हुए तो सारे के सारे वहीं से start हो रहे है तो बटा हम आगे चलते हैं फिर perpendicular axis theorem जो है हमारे पास वो फिर क्या है कहता जी कि Izz is equal to Ixx plus Iyy इसका मतब यह हुआ कि perpendicular axis theorem की statement के मताबिक बटा axis जो के perpendicular है उसके about moment of inertia जो है that is equal to moment of inertia of the x-axis जो कि इस plane में था और इसी तरह moment of inertia about the y-axis वो भी उसके plane में था तो इन दोनों को sum करेंगे तो Izz is easy आपके पास निकलाएगा जबकि Izz is easy जो है वो आपके पास information already मौझूद है तो बटा आगे चलते हम कहते हैं जी कि we have to find out the moment of inertia of uniform circular plate disk about any of its diameters which are along x-axis and y-axis that is we have to find out Ixx or Iyy both of them are equal to Ib बटा क्यों है क्योंकि आपके पास circular disk है लहाजा वो आपके पास symmetric है तो आप Ixx calculate करें या Iyy कर लें बात एक ही है इससे को फरक नहीं पड़ेगा हमारे बात जिसको आपने नाम दिया वह है ID का तो बटा since Ixx is equal to ID is equal to Iyy जो कि मैं पहले भी बात आपको बता चुका हूँ कि स्मेट्रिक है लहाजा इससे को फरक नहीं पड़ेगा जिसस आपने नाम दे दिया ID का तो दोनों देखें अब आप बटा गोर करें कि ID जो है यह सेम है Ixx के equal to Iyy के equal to उनको दो इसमें यहाँ पर equation number 1 में substitute करते हैं देखते हैं पिर क्या बनता है तो बटा लहाजा हमारे पास equation number 1 जो है So this becomes as Izz is equal to ID plus ID क्योंकि दोनों सेम हैं तो बटा इन दोनों को सम करें So Izz is equal to 2 times ID बदर आगे बढ़ते हैं So Izz is equal to 1 by 2 Izz तो बटा हमें क्या चाहिए था Basically हमें ID की value चाहिए अब Izz हमारे पास R.E.D. मुझूद है बटा ID हमारे पास क्या था Izz क्या था Izz is equal to I disk यह लिखा बटा है So this is equal to half M A square तो उसको आपने substitute किया उपर देखें क्या हाफ M A square तो लहाजा अब आपके पास total ID क्या बन जाएगा So ID is equal to 1 by 4 M A square जबके बटा capital M क्या है That is equal to M is the mass of the disk and A is its radius तो बटा देखें अगर आपको याद हो के पहले जो एक module में हमने use किया था relation कि जी moment of inertia of the disk which is lying through the या about the axis which is parallel to the disk है या आप कह सकते हैं कि about its diameter तो बटा आपने इसको expression यूज किया था 1 by 4 M A square तो उस वक्त मैंने खुर्ण साब को बताया था कि ये perpendicular axis theorem की मेंसे बड़ी असानी के साथ इसको evaluate किया जा सकता है ये इस चीज का proof जो है अब हम यहां पे इस module में हमने देखा है So this is the end of the module Thank you very much